Hi everyone, welcome back to my channel So guys, first time मैं यहाँ पर इतना जादा large sketch ड्रॉ करने वाली हूँ जो कि है A1 size and यह है a commission work and यहाँ पर मैंने outline को draw किया है and आप देख सकते हैं pencil and mobile की screen कितनी छोटी दिख रही है इस sheet के आगे क्योंकि यह बहुत ही जादा large sheet है and मैंने इससे पहले कभी भी A1 size का sheet पर कभी भी draw नहीं किया है तो first time मैं draw कर रही हूँ and यह जो sheet है guys वो है ivory sheet and यह 250gsm का है जो की काफी thick paper है and यहाँ पर आज हम realistic eyes की drawing देखेंगे तो realistic eyes को मैंने shade किया था वहीं आपके साथ मैं यहाँ share कर रही हूँ यहाँ पर मैं charcoal pencil का use कर रही हूँ क्योंकि यहाँ पर eyebrows है वो भी काफी ज़ादा large दिख रहे है क्योंकि यह even size की sheet है तो यहाँ पर मैंने charcoal में camelin का soft charcoal pencil use किया है charcoal pencil से काफी result अच्छा आता है and easy होता है large areas को draw करने में यहाँ पर मैं charcoal pencil के साथ-साथ graphite pencils का भी use कर रही हूँ जो की है brustro का graphite pencil and इसके साथ-साथ मैं इसको blend करने के लिए brush का use करूँगी and highlight provide करने के लिए zero eraser का इस तरीके से आप जो बिल्कुल ही black वाला area है जैसे की iris वाला area वहाँ पर आप directly charcoal pencil का use कर सकते हैं जैसे की काफी अच्छा result आता है and आपको बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है and इस तरीके के even size पे अगर आप draw कर रहे हैं single face को draw करते हैं तो काफी ज़्यादा बड़े-बड़े size में आपको eyes nose दिखते है and जिसको draw करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है थोड़ा सा यह time taken होता है तो आप किस तरीके से draw कर सकते हैं easy way में so उसके लिए मैंने यह tutorial upload किया है जिससे कि आपको काफी help मिलेगी large eyes को draw करने में and ऐसे करके मैं यहाँ पे first layer को apply कर लूँगी and first layer को apply करने के बाद इसमें और भी layers को add करेंगे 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 जिससे प्रुड़ा यह प्रुड़ा आप प्रुड़ा अपको यह आप आप इसके बाद इसको ब्रेश के हेल्प से मैं ब्लेंड कर रही हूं तो ब्लेंड करने के बाद इसका रिजल्ट आप देख सकते हैं काफी स्मूध आ रहा है क्योंकि यहां पर हमने काफी स्मूध तरीके से शेडिंग किये है एंड यहां पर मैं आइब्रोज के एक दो हेर के लिए मेकैनिकल पैंसिल का यूज़ कर रही हूं इससे काफी लाइट हेर्स को हम ड्रॉ कर सकते हैं सेकेंड लियर के लिए मैं अपलाई कर रही हूं 2B पैंसिल का एंड इसके साथ ही मैं 4B पैंसिल का भी उसकर रही हूं एंड कुछ एरियास पर काफे ज़्यादा डार्कनेस है तो उस डार्कनेस के लिए मैं थोड़े से ज़्यादा ग्रेट के पैंसल यूज़ करूँ की जैसे की 7B, 8B and 10B एंड यहाँ पर मैं स्किन के डीटेल्स के लिए यूज़ कर रही हूँ जीरो एरेजर का एंड उसके बाद मैं उसको वापस से ब्लेंड कर रही हूँ एंड डीटेल्स भी आड़ कर रही हूँ सो डीटेल्स ड्रॉ करना काफी इंपॉर्टेंट होता है एंड आइस के आसपास वाले एरिया पे काफी फाइन लाइन्स जो होती है एंड जैसे के रिफरेंस इमेज में भी था तो उस तरीके से मैंने अब्जर्व करते हुए इसको ड्रॉ किया है तो ऐसी चीज़ों को ड्रॉ करना से काफी अच्छा लुक आता है एंड काफी रिलिस्टिक ड्रॉइंग जो है वो रिजल्ट उसका आता है इस तरीके से हम आयस की ड्रॉइंग को कम्प्लीट करेंगे and सबसे last में हम यहाँ पे draw करेंगे eyelashes को and हमेशा आपको last में ही eyelashes को draw करना है नहीं तो आपका जो drawing है वो थोड़ा सा बनाना मुश्किल हो जाएगा and blend करेंगे तो वो फिर फैल जाएगा तो हमेशा आपको last में ही eyelashes को draw करना है झाल अब इस तरफ भी हम उसी सेम प्रोसेस से सेकेंड लेयर को एड़ करेंगे एंड सेकेंड लेयर के साथ साथ इसमें हाइलाइट्स एंड डीटिल्स को भी एड़ करेंगे झाल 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 यहाँ पर आप रिजल्ट देख सकते हैं मैंने यहाँ तक का ड्रॉ कर लिया है आईस को और इसको ड्रॉ करने में मुझे पूरे तीन घंटे लगे थे अगर आप भी इसी तरीके का लार्ज ड्रॉइंग करते हैं अगर इस तरीके का कोई भी अगर आप कमिशन वर्क हो कैसा भी वर्क हो तो उस पर आपको अपना पूरा टाइम देना पड़ेगा और आपको शेडिंग लेयर बाई लेयर करनी है जिसे की काफी अच्छा और काफी रिलिस्टिक लुक आएगा अगर आज के इस वीडियो में इतना ही I hope कि आपको इस वीडियो काफी helpful लगी होगी and पसंद आई होगी so don't forget to like, share and subscribe to my channel and मिलते हैं next वीडियो में so till then bye bye and thanks for watching झाल